देखो, जो 11.2 एक्सरसाइज है, इसका जो क्वेश्चन नंबर टू है, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर टेन से हमको एक बहुत ही प्यारी सी शिक्षा भी मिलती है। क्या शिक्षा मिलती है भाई इस क्वेश्चन से? देखो, आपके पास एक पेंटागोनल शेप्ड पार्क है, ऐसा डायग्राम वाला कह रहा है, जिसमें अगर मैं मार्किंग करूँ तो यहाँ से लेकर यहाँ तक अगर मैं नाम दे दूँ तो ये ए बी आपको दिया है फिफ्टीन मीटर। अगर मैं बी से लेकर इस पॉइंट सी तक की बात करूँ तो ये भी फिफ्टीन मीटर। फिर ए से लेके ये डी तक के पॉइंट की बात करूँ तो ये भी फिफ्टीन मीटर। और ये नीचे वाले पॉइंट बी से लेकर ये अगर मैं इस टॉप वाले पॉइंट को कोई नाम दे दूँ, लेट से ई नाम दे दूँ, तो ये पूरा का पूरा बी ई है ना, ये पूरा का पूरा बी ई ये आपको दिया है थर्टी मीटर। अब ज्योति एंड कविता, इन दो लड़कियों को ये जिम्मेदारी दी गई कि तुम अपने अपने तरीकों से यार इस पर्टिकुलर पार्क का एरिया कैलकुलेट करो। ये दोनों जिम्मेदारी उन लड़कियों को दी गई। तो ठीक है, ज्योति ने बोला ओके मैं कर देती हूँ, कविता ने बोला ठीक है मैं भी कर देती हूँ। बट ज्योति का एरिया कैलकुलेट करने का तरीका अलग है और कविता का एरिया कैलकुलेट करने का तरीका अलग है। ज्योति ने क्या किया, जो ओरिजिनल फिगर था उसको देखो इस तरीके से डॉटेड लाइंस की मदद से पहले तो दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है ना। अच्छा चलो ठीक है मैडम। और जो आपकी दूसरी लड़की थी कविता, उसने यहाँ पे डॉटेड लाइंस बनाई और इस तरीके से उसने अगेन फिगर को उसने भी दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। बट फ़र्क इतना है कि जो ज्योति है उसका जो फिगर है, उसके फिगर को अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला फिगर, एक साइड के फिगर की चलो बात करते हैं, ये वाले की अगर मैं बात करूँ, ये देखो, ये वाले की अगर मैं बात करूँ तो ये ब्लू वाला पार्ट जो है ज्योति के फिगर का, ये आपको कैसा दिखेगा? आप बोलोगे कि मैडम ये तो एक ट्रपेजियम है, है ना, आप तो कहोगे ये तो एक ट्रपेजियम है। और जो ज्योति के बाजू वाला जो एक और राइट हैंड साइड का जो उसका दूसरा टुकड़ा है, वो दूसरा टुकड़ा भी ट्रपेजियम है। बट आपकी जो कविता है उसका ये ऊपर वाला जो पार्ट है ये बेसिकली ट्रायंगल शेप का है, और जो ये नीचे वाला पार्ट है कविता के डायग्राम में, ठीक है, ये स्क्वायर या फिर रेक्टेंगल देखेंगे कि क्या है भाई, ठीक है, वैसे मुझे पता है कि ये एक स्क्वायर शेप का है। तो दोनों ने अपने अपने तरीकों से एरिया निकाला, तो अभी वो एरिया कितना आया वो हमको बात करना है, ठीक है। चलो क्या है, तो एक एक करके डिस्कशन करने में आते हैं। पहले हम लोग ज्योति के डायग्राम की बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं ज्योति के डायग्राम की बात करूं तो ज्योति के डायग्राम से ये साफ साफ समझ में आ रहा है कि वहाँ पे आपके पास दो ट्रपेजियम है, मतलब वो जो पेंटागन है उसको दो ट्रपेजियम के बराबर है वो।
अच्छा, अब वो दोनों ट्रेपेजियम जो होंगे ना वो इक्वल होंगे, ठीक है, वो दोनों ट्रेपेजियम क्या होंगे, इक्वल होंगे। सिमेट्री, क्योंकि देखो ये भी पंद्रह, देखो ये भी आपका पंद्रह है, ये भी आपका पंद्रह है, ठीक है, तो दोनों ही ट्रेपेजियम आपके क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो ऐसे में भाई ज्योतिष डायग्राम अगर कोई मुझे पूछेगा कि एरिया उस पेंटागन का कितना है, तो मैं कहूँगी कि वो एरिया ऑफ पेंटागन आपके एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का डबल है। मैंने ऐसा क्यों कहा कि वो एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का डबल है? क्योंकि वहाँ पे दो ट्रेपेजियम है ना, इस वजह से। तो पहले वाले का एरिया प्लस दूसरे वाले का एरिया, तो इसीलिए हो गया ना टू टाइम्स, ठीक है। तो क्या हम एक ट्रेपेजियम का एरिया कैलकुलेट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। ट्रेपेजियम का फॉर्मूला क्या होता है? ट्रेपेजियम के एरिया का फॉर्मूला होता है हाफ इंटू क्या होता है, सम ऑफ पैरेलल साइड्स, मतलब आपको डायग्राम में जो साइड्स पैरेलल दिख रही हैं उनका सम करो और मल्टीप्लाई बाय हाइट, ये होता है। तो मैं थोड़ा सा एक काम करती हूँ, ट्रेपेजियम को रीड्रॉ कर लेती हूँ। तो आपका ट्रेपेजियम, कोई भी एक ट्रेपेजियम रीड्रॉ करने की नीड है, दोनों ट्रेपेजियम रीड्रॉ करने की नीड आपको नहीं है, ठीक है। मैंने ये ट्रेपेजियम रीड्रॉ कर लिया। अब अगर मैं बाजू वाले फिगर के साथ कंपेयर करूँ तो ये मुझे 15 दिया है और ये नीचे से लेकर पूरे ऊपर तक ये मुझको 30 दिया है, बराबर। और यही दोनों पैरेलल भी हैं, यानी कि यहाँ पे जो ये कंसेप्ट है, ठीक है, कि half into sum of parallel side, तो सम ऑफ पैरेलल साइड्स की जगह मैं लिख सकती हूँ थर्टी प्लस फिफ्टीन और मल्टीप्लाई बाय हाइट। हाइट किसे लें? तो देखिए आप ध्यान से डायग्राम में आपको यहाँ पे ये वाला एंगल 90 डिग्री का दिया है। इसका मतलब ये वाला जो इतना पोर्शन है जिसको मैंने पिंक कलर से मार्क किया है, ये बेसिकली आप लोगों की क्या है, हाइट है। ये बेसिकली आप लोगों की हाइट है। बट मैडम वो पिंक वाले की तो वैल्यू हमको पता ही नहीं है, पिंक वाले की वैल्यू तो दी ही नहीं है क्वेश्चन में। अब मैं कैसे बिना हाइट के क्वेश्चन को सॉल्व कर लूँ, मतलब कैसे, तो हमको पता ही नहीं है पिंक वाला क्या करें क्या नहीं करें। सही बात है यार, पिंक वाले की हाइट तो हमको दी नहीं है, फिर अब दिक्कत आ गई। अब बोलो ये तो गड़बड़ हो गई, हाइट तो दी नहीं है। अच्छा ठीक है, अब हमने अपना दिमाग लगाया, दिमाग लगाया कि हाइट क्या हो सकती है, क्या हो सकती है, क्या हो सकती है। बहुत हम अपनी छोटी सी प्यारी सी जो नन्ही मुन्नी सी भगवान ने हमें खोपड़ी दी है, उस खोपड़ी का हमने बहुत इस्तेमाल किया।
तो हमने देखा कि ये पूरा का पूरा ए बी ये पंद्रह है, फिफ्टीन, और हाइट तो सिर्फ इतनी है, आधी है, आधी। तो यानी कि हाइट क्या रही होगी इस क्वेश्चन में, मतलब ज्योति के डायग्राम में हाइट क्या रही होगी, हाइट रही होगी उस पंद्रह का आधा, फिफ्टीन बाई टू, क्योंकि फिफ्टीन तो पूरा है ना और हाइट सिर्फ आधा है क्योंकि उसने टू इक्वल पार्ट्स किए, तो हाइट की वैल्यू यहाँ पे रहेगी फिफ्टीन बाई टू। अब देखो पहले तो जो जो कट रहा है उसे काट दो, ये वाला टू, ये वाला टू कट गया। अच्छा कुछ और मत काट लेना क्योंकि पहले आपको ब्रैकेट सॉल्व करना है। तो thirty plus fifteen that is forty five, forty five into fifteen upon two. अब अगर मैं कैंसलेशन करूँ तो टू वन ज़ा और ये सेवन पॉइंट फाइव आएगा, और फोर्टी फाइव को अगर मैं सेवन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लिकेशन दे दूँ, ठीक है, तो यहाँ से आपको ये पता चल जाएगा कि जो ज्योति थी उस ज्योति के डायग्राम के अकॉर्डिंग एरिया कितना था और मल्टीप्लाई करने पर एरिया हमारे पास इतना आया। ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू ज्योति आपका जो एरिया ऑफ पेंटागन है वो निकल के आता है three thirty seven point five. Unit क्या लिखेंगे, मीटर का स्क्वायर, क्योंकि बाकी जितनी भी वैल्यूज थी उनकी यूनिट कैसी है, मीटर स्क्वायर में, तो इसकी वैल्यू भी मीटर स्क्वायर में हो जाएगी, ये ऐसे। ठीक है, डन है, बिल्कुल डन है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे सवाल में मूव करते हैं। तो इससे एरिया ऑफ पेंटागन हमें पता चल गया। अब बात आती है हम लोगों के कि कविता ने जो डायग्राम बनाया है जिसमें आपको एक नीचे वाली शेप स्क्वायर की दिख रही है और आपको एक ऊपर वाली शेप ट्रायंगल की दिख रही है। मैंने बोला ठीक है, लेकिन थोड़ा सा हम लोगों को कविता के डायग्राम को ना रीड्रॉ करना पड़ेगा, नहीं तो तुमको एक्चुअल में चीज़ें समझ में नहीं आएंगी। तो बाय कविता's डायग्राम, कैसा है कविता का डायग्राम, आप लोगों को ऐसा एक ऊपर हट वाला पैटर्न दिख रहा है, नीचे इस तरीके से ये डब्बा दिख रहा है, है ना, ये डब्बा आपको दिख रहा है। अब देखो क्वेश्चन में पहले से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का डेटा आपको 15 दिया है, बराबर। क्वेश्चन में पहले से ये वाला डेटा आपको 15 दिया हुआ है और आपको इस पॉइंट से लेकर ये नीचे के पॉइंट तक, मतलब ये टोटल डेटा, ये टोटल डेटा आपको ये टोटल डेटा कितना दिया है, 30 दिया है, बराबर। अच्छा अब कैसा है, यहाँ पे बोला नहीं है बट कॉमन सेंस है यार कि ये 90 90 ही होगा, हमको इसको लेकर ही सॉल्व करना है, 90 90 एंगल्स लेकर ही हमको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है, ओके। तो ऐसे केस में तुम यहाँ पे अगर ध्यान से देखो तो ये दोनों एडजेसेंट साइड्स हैं, आजू बाजू वाली साइड्स, और दोनों का वैल्यू सेम है पंद्रह पंद्रह। तो इसीलिए हम लोग उसे क्या कहेंगे, स्क्वायर कहेंगे, ना कि एक रेक्टेंगल। ठीक है, तो अगर मुझे कविता के डायग्राम के अकॉर्डिंग एरिया ऑफ पेंटागन निकालना है तो मुझे एरिया स्क्वायर का भी निकालना पड़ेगा और उसके पास जो ऊपर में ट्रायंगल बना है मुझे उसका भी एरिया निकालना पड़ेगा, तभी तो मैं दोनों के एरियाज को ऐड करके पेंटागन का एरिया निकाल पाऊंगी। अब देखो स्क्वायर का एरिया के फॉर्मूला क्या होता है, what is the formula of area of square. तो एरिया ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला होता है साइड मल्टीप्लाई बाय साइड। तो स्क्वायर का एरिया निकालने के लिए हम ये फॉर्मूला यूज करेंगे। जो ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, अब देखो वैसे तो ट्रायंगल के टाइप पे डिपेंड करता है कि ट्रायंगल कौन सा है, उसके अकॉर्डिंग हम उसका एरिया कैलकुलेट करते हैं। बट, बट यहाँ पे ठीक है, हम ये मान के चल रहे हैं कि वो एक राइट एंगल ट्रायंगल है, जिसके लिए मैं इसमें कुछ कंस्ट्रक्शंस भी करूंगी, वो मैं बताती हूँ। तो इसीलिए फॉर्मूला होगा half into base into height, ये फॉर्मूले का हम यूज़ करेंगे। ठीक है, तो अगर आपको कोई बोले कि आप स्क्वायर का एरिया निकाल सकते हो तो तुम बोलना हाँ मैडम, आपने, अ, साइड दी हुई है पंद्रह, आपने साइड दी हुई है पंद्रह, तो मैं यहाँ पे वैल्यू पुट कर देती हूँ। बट एरिया ऑफ ट्रायंगल को कैलकुलेट करने के लिए आपको यहाँ पे कंस्ट्रक्शन की रिक्वायरमेंट है। कंस्ट्रक्शन क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे सबसे पहले तो देखो हम नाम दे देते हैं, लेट से A point, B point, C point, D point, E point. सबसे पहले तो हमको ये पता है कि quadrilateral A B C D is a square, ये पर्टिकुलर क्वाड्रिलेटरल एक स्क्वायर है। अगर ये क्वाड्रिलेटरल एक स्क्वायर है तो इसकी चारों साइड्स इक्वल होंगी, ये बात से एग्री करते हो? बिल्कुल एग्री करते हैं। यानी कि ए बी की वैल्यू, बी सी की वैल्यू, सी डी की वैल्यू, डी ए की वैल्यू, सबकी वैल्यू आ जाएगी 15 मीटर। मतलब ये डी सी भी बेसिकली आपका 15 मीटर है। अब इसमें हम कंस्ट्रक्शन ये करेंगे कि जो पॉइंट ई है यहाँ से नीचे डी सी पर एक परपेंडिकुलर मेरे को ड्रॉप करना है। ठीक है, इस पॉइंट ई से नीचे वाले डी सी पर एक परपेंडिकुलर हम यहाँ पे क्या करेंगे, ड्रॉप करेंगे, ये इस तरीके, परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री। ठीक है, परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री। कुछ नाम दे दो, लेट से इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया क्यू, तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रॉपर तरीके से कि ड्रॉ ई क्यू, ठीक है, परपेंडिकुलर टू डी सी। हमने ई क्यू को क्या किया, परपेंडिकुलर किया किस पे, ई सी पर, सॉरी डी सी पर। तो ऐसे केस में वो जो आपका ऊपर वाला ट्रायंगल था, वो जो आपका ऊपर वाला ट्रायंगल शेप था इन ट्रायंगल ई डी सी, आपने जो परपेंडिकुलर अभी ड्रॉप किया है ना, उस परपेंडिकुलर की अगर कोई पूछेगा हाइट कौन है, तो वो जो परपेंडिकुलर आपने ड्रॉप किया है वही उस ट्रायंगल की हाइट है। वैल्यू के बारे में हम बाद में बातचीत करते हैं, बट यही उसकी हाइट है।
और वो परपेंडिकुलर किस पे ड्रॉप किया है? मैडम डीसी पे ड्रॉप किया है। तो जिस पे ड्रॉप किया जाता है वो उसका बेस कहलाता है, यानी कि इस क्वेश्चन में उसका बेस कौन है? डीसी। और डीसी की वैल्यू तो खैर हम पहले से जानते हैं कितनी होती है, पंद्रह। ठीक है, यानी कि मुझको ये जो एरिया ऑफ ट्रायंगल जब मैं निकालने जाऊंगी तो मैं बेस की जगह बड़े गर्व से वहां पे फिफ्टीन लिख सकती हूँ, क्योंकि बेस मेरी वहां फिफ्टीन है। बट हाइट का क्या करेंगे मैडम? हाइट तो हमको नहीं पता, हाइट तो हमको नहीं पता। तो देखो हाइट आपको पता है, who told you कि आपको हाइट नहीं पता है? आपको हाइट पता है, कैसे बताइए, समझाइए। देखो आप एक dotted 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 construction करो और इसको नाम दो पॉइंट पी। ठीक है, इसको नाम दे देते हैं पॉइंट पी। ठीक है, हमने dotted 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 construction किया, draw E Q perpendicular to D C. पहले हमने उसको सिर्फ डीसी तक बनाया था, अब मैंने उसको डॉटेड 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 करते हुए पूरा मैं उसको कैसे नीचे तक लेकर चली गई। यानी कि मैं ये कह सकती हूँ, मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि जो मेरा पूरा का पूरा बड़ा सा ईपी है, वो मेरा बड़ा सा ईपी EQ को और मेरे क्यूपी को ऐड करके बनता है। क्या मैं कह सकती हूँ? बिल्कुल कह सकते हो। बड़ा सा ईपी मुझको पहले से थर्टी दिया हुआ है, EQ यानी कि मेरी हाइट मुझको नहीं पता, हाँ लेकिन मेरे को क्यूपी पता है। कैसे पता है मैडम क्यूपी? क्यूपी तो आपने नहीं दिया है, क्यूपी तो पता ही नहीं है, फिर कैसे? तो देखो ये आपका पंद्रह है, ये बाजू वाला भी पंद्रह है, तो ऑब्वियस है कि ये भी पंद्रह होगा क्योंकि वो एक आपका स्क्वायर है। सो देयरफॉर यहाँ से मेरे पास मेरा जो ई क्यू है माइनस करने के बाद कितना आ जाएगा, पंद्रह, यानी कि मेरे पास मेरी जो हाइट है ट्रायंगल की वो भी पंद्रह मीटर है। तो जब मैं half into base into height लगाऊंगी तो वहाँ पे हाइट भी पंद्रह होगी। अब मुझे सिर्फ कैलकुलेशन करनी है, तो फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन ये हो गया टू ट्वेंटी फाइव, इधर भी आ जाएगा two twenty five by two, ठीक है, इस तरीके से। तो फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन का two twenty five by two आप कर लो, वन वन टू पॉइंट फाइव। फिर आपको चीज़ों को ऐड करना है तो पॉइंट फाइव ऐसा ही सेवन थ्री थ्री, यानी कि ये आपके एरिया किसका निकल कर आया, पेंटागन का, अकॉर्डिंग टू कविता। ज्योति के अकॉर्डिंग तो हम पहले ही निकाल चुके थे और कविता के अकॉर्डिंग हमने अभी निकाल लिया। तो इससे देखकर आपको क्या पता चलता है कि चाहे आप कविता के अकॉर्डिंग निकालो, है ना, दोनों तरीकों से आप निकालो, चाहे तरीका आप कोई भी यूज़ करो, एरिया उतना ही आ रहा है। तो अगर आप चाहे कविता का एरिया मतलब तरीका यूज़ करो या आप ज्योति का यूज़ करो, ठीक है, जो आपका एरिया है, ठीक है, एरिया किसका, पेंटागन का, वो basically by both Kavita and Jyoti is, वो कितना है आपका ठीक है, 337.5 मीटर स्क्वायर। तो इससे एक बहुत इंपॉर्टेंट शिक्षा मिलती है कि चाहे आप कोई भी तरीका यूज़ करो, अगर आपने ऑब्जेक्ट की शेप के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं की है तो एरिया चाहे कोई भी तरीका यूज़ करो सेम आएगा। ठीक है, तो चलो फिलहाल इस सवाल के साथ अभी ये चीज़ यहाँ पे हम लोग रोकते हैं। इसके आगे वाली क्लास के साथ हम लोग नए वाले वीडियो में नए सवालों को कंटिन्यू करेंगे।